और अब बिहार की राजनीती से जुड़ी खबर आपको बता देते हैं तेजस्वी ने नितीश कुमार पर राजद्रोह का आरोप लगाया है और कहा है कि हमने आपका वजूद बचाया हमें पता था आप बीजेपी के साथ जाएंगे लोकतंत्र की हत्या की गई है ये बात तेजस्वी आदफ की तरफ से कही गई है बिहार के युवा के साथ नकारात्मक राजनीती की है नितीश ने कभी इस्तीफा नहीं मांगा ये बाते तेजस्वी आदफ की तरफ से कही जा रही है छवी चमकाने के लिए ये साज़िश सरासर महज एक साज़िश रची गई है तो ये बड़ा आरोप यहाँ पर तेजस्पी आदब की तरफ से लगाया जा रहा है कि लोकतंत्र की हत्या की गई है और ये तमाम आरोप उन्होंने लगाए कि इस्तीफा नहीं मांगा गया था महज छवी चमकाने के लिए ये पूरी साज़िश नितीश कुमार ने रची है उन्होंने काहा इसी के साथ राज़्द्रों का भी आरोप लगाया है और कहा कि हमने आपका वजूद बचाया हमें ये पता था कि आप बीजेपी के साथ जाएंगे अपनी बात विधान सभा में तेजस्पी यादव रख रहे हैं नेता विपक्ष चुने गए हैं उसके बाद कई सारी तमाम बाते उनकी तरफ से बोली गए कि मेरे आत्म विश्वास से यापर नितीश कुमार डर गए थे अगर उनमें हिम्मत ही तो मुझे बरखास उन्होंने क्यों नहीं किया अपना विश्वास मत का प्रस्ताव नितीश कुमार पेश कर चुके हैं और आर जेडी के जो विधायक हैं लगातार आकरामक रुख अपनाए हुए है विधान सभा में जब कारेकरता और विधायक पहुचे थे लगातार बाहर मौजूद थे और उनकी तरफ से नारेबाजी की जा रही थी सुशील मोदी जिस वक्त वहां पहुचे थे उन्हें भी अंदर नहीं जाने दिया जा रहा था बहुत जादा आकरोश यहां पर आरजेडी के जो विधायक और कारेकरता उनकी तरफ से दिखा जा रहा है और फिलहाल तेजस्वी आदव अपना पाक्ष अपनी बात विधान सभा के अंदर रख रहे हैं और इसी दोरान ये तमाम आरोप उनकी और से नितीश कुमार पर लगाए जा रहे हैं उन्होंने ये कहा है कि हमने नितीश कुमार का वजूद बचाया है इस बात से वो वाकिफ थे कि नितीश कुमार बीजेपी के साथ जाएंगे उन्होंने ये भी कहा कि नितीश ने कभी इस्तीफा नहीं मांगा क्योंकि जब ये पूरा मामला चल रहा था तो ये फावराइटी की चार दिनों का अल्टिमेटम नितीश कुमार की ओर से दिया गया है और इसके पाद फैसला यहां पर आरज़ेटी को करना होगा संतोष तिवारी हमारे साथ ओनलाइन पर लगतार हमारे साथ बने हुए हैं संतोष लगतार वहां पर अबायानबाजी तेजस्वी की तरफ से की जा रही है और अब उनकी तरफ से ये कहा गया है कि नितीश कुमार ने इस्तीफा मांगा ही नहीं था ये आरजेडी का पक्ष लगातार रहा है लालुक पसाद यादरविस को कहते रहे हैं नितीश कुमार ने कभी स्तीफा नहीं माना इस बात को विदान सवा के भीतर भी दोराया जा रहा है लेकिन तेजस्वी अब अटैकिंग मोट में राजनीती कर रहे हैं क्योंकि बाहर सरकों पर भी दिख रहा है बिहार के तमाम जिलों में अर्जेडी के कारेकरता काफी उगर हो गए हैं और विदान सवा के भीतर भी एक युवा शक्ती दिखाने की कोशिश है अपनी चभी चमकाने के लिए नितीश कुमार ने ऐसा काम किया ये आरोप लगा रहे हैं के साथ नकरात्मक राजनीती कर रहे हैं नितीश कुमार युवाओं को लेकर बिलकुल उनको लगता है कि युवा इस बिहार के कुछ कर नहीं पाएंगे और ऐसे में जो उन्होंने मेरे साथ किया यानि जो तेजस्वी के साथ किया यही वो बिहार के युवाओं के साथ करे तो आरोप प्रत्य आरोप का एक लंबा दोर चल रहा है और चले अभी आगे क्योंकि विदान सभा के बाद सड़कों पर अब आरजएडी की राजनीती और काफी संघर्ष की राजनीती करनी है लालू प्रसाद यादव से तमाम विदायकों ने बाची तो आने से पहले करता और विदायक बाहर नजर आ रहे थे यह तो बिल्कुल सपश्ट था किसी तरह की जो तस्वीर है वो अंदर भी देखने को मिलेगी संतोष जो स्पीकर है विजा चौधरी वो नितीश कुमार के काफी करीबी बताय जाते हैं से कितना जादा फर्क जो है यहां पर चल रहा है और जेडियू के सभी नेताओं को उसके पीछे गसीतने की कोशिश ये बताने के लिए है कि हम जो राजनीती कर रहे हैं और नितीश कुमार हर कुरसी पर अपना आदमी बैठा कर रहा है यहां तक उन्होंने राजयपाल के ओपर भी हंगली उठा दी है आर जेड कुमार ने किस तरह उनका इस्तमाल किया चलिए संतोष बहुत बहुत शुक्रिया आप से आगे भी हम तमाम अपडेट्स लेंगे नजर आप बनाए रहिएगा तो फिलहाल